Hey guys, welcome back to my channel. So आज मैं लेके आई हूँ recipe, वो है desi murga curry. Desi murga curry लेता है बहुत सारा टाइम और मैं जो recipe बता रही हूँ वो बहुत ही क्विक और बहुत ही सिंपल recipe बता रही हूँ। अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगे तो लाइक करना ना भूलें, शेयर करना ना भूलें, कमेंट करना ना भूलें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो शुरू करते हैं। मैं ये चूल्हे में बना रही हूँ, आप चाहे तो गैस में भी बना सकते हैं। तो गैस में बनाएं या चूल्हे में बनाएं, सबसे पहले आप कढ़ैया डालें और उसमें तेल गरम होने के बाद जीरा, तेज़पत्ता, दालचीनी, Sukhi mirch डाल दें। फिर उसके बाद रफली चॉप्ड Onion डाल दें। मैंने एक छोटा सा प्याज लिया है, उसको रफली चॉप कर लिया है और उसको डाल दिया है। फिर उसके बाद लहसुन को आप छील लें और डाल दें। फिर एक दो हरी मिर्च लें, उसको काटें और डाल दें। फिर चम्मच से हल्का चला दें कि चारों तरफ अच्छे तरीके से तेल लग जाए प्याज पे। प्याज थोड़ा हल्का सा भुन जाए तो फिर उसके बाद आपको उसमें चिकन डाल देना है। चिकन एक एक करके डालें और चिकन को हमेशा नींबू से धोएं जिससे उसका रेडनेस चले जाए। और चिकन को भी चम्मच के हेल्प से हल्का चला लें। फिर उसके बाद आपको नमक डाल देना है, मिर्च पाउडर। ये मिर्च पाउडर कश्मीरी लाल है, आप चाहे तो कोई भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हो। मैंने एवरेस्ट का यूज़ किया है। ये धनिया पाउडर, ये भी मैंने एवरेस्ट का यूज़ किया, आप चाहे कोई भी ब्रांड का यूज़ कर सकते हैं। Then next हल्दी का पाउडर, फिर इसमें ब्लैक पेपर डाल दें, इलायची का पाउडर। फिर चम्मच की हेल्प से थोड़ा चला दें जिससे कि तेल में अच्छे तरीके से मसाला लग जाए और मसाले अच्छे तरीके से पक जाए, मीन्स भून जाए। फिर उसके बाद आपको इसमें प्यूरी डाल देना है। प्यूरी के लिए हमने जो बेसिक प्यूरी सब जो हर चीज़ में जाती है, प्याज, लहसुन, अदरक, मिर्ची, टमाटर का ये प्यूरी है। इसको मिक्सर ग्राइंडर में हमने पीस लिया है, वही प्यूरी हमने इसमें डाल देंगे। चम्मच की हेल्प से पूरी तरह फैला लें। आपको इसे मीडियम फ्लेम में ऐसे पकाना है। इसको आपको पाँच से दस मिनट तक, दस से बारह मिनट भी आप पका सकते हो। डिपेंड करता है क्या, कैसा उसका ऑयल छोड़ रहा है कि नहीं छोड़ रहा है, ये सब के अकॉर्डिंग। अगर ऑयल छोड़ने लग जाए फिर उसके बाद आपको प्लेट को ढक देना है। प्लेट को ढक के आपको मुश्किल से आधा घंटा तक ढक के रहने देना है, क्योंकि देसी चिकन है तो इस ये टाइम लेगा, क्योंकि पोल्ट्री वाला कम टाइम लेता है पकने में, पर देसी चिकन ज़्यादा टाइम लेता है। टाइम को कुक मतलब उसको पकाने के उससे आपको इसको कम से कम आधा घंटा इसको ढक के पकाना है।
फिर उसके बाद
बाद टेस्ट के अकॉर्डिंग पानी डाल देना है और इसमें धनिया पत्ती डाल दें और इसे हाई फ्लेम में पकाएं।
फिर आपको ऐसे हाई फ्लेम में आपको पकाना है, ये बबल्स फेंकने चाहिए। पानी अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग आपको कितनी ग्रेवी चाहिए उसके हिसाब से ही पानी डालें आप। आपको ऐसी हाई फ्लेम में इसको पानी पहले डालने के बाद ऐसे ही आपको पकाना है खोल के। इसे आपको ढक के पकाना है। फिर उसके बाद आपको खोल के पकाना है और ड्राई हो जाने के बाद आपको धनिया पत्ती गार्निश कर देना है। आपको किसी बाउल या किसी भी कंटेनर आपको खाली कर देना है। आप देख सकते हैं काफ़ी लजीज और काफ़ी डिलीशियस दिख रहा है। तो आपको भी इसी तरीके से बनाना है। अगर आपको मेरी recipe अच्छी लगे तो प्लीज़ एक लाइक तो शेयर ज़रूर करें। And lastly thank you.